Good morning students. Today we will start the page number 104 lesson The Three Cries. Next part. यहाँ तक हमने पहले पढ़ा है, इससे आगे अब शुरू करते हैं। Next a man came around. अगर आगे वहाँ पर एक व्यक्ति और आता है अराउंड, वैसे तो थे चारों तरफ, लेकिन वहाँ पर He saw the three of them crying loudly. वह देखता है या उसने देखा कि उनमें से तीन, वहाँ पर तीन पहले से व्यक्ति थे, तीन व्यक्ति पहले से रो रहे थे जोर जोर से, crying loudly. What is the matter, he asked. उसने पूछा क्या मामला है, क्या बात है। The peddler was the first to answer. सबसे पहले जो फेरी वाला था उसने उत्तर दिया, peddler. Just a year ago, लगभग एक साल पहले, या बिल्कुल एक साल पहले, I sent out to sell some earthen pots. मैं बाहर कुछ मिट्टी की बर्तन बेचने गया हुआ था, सेल बेचना, मैं मिट्टी के बर्तन बेचने के लिए बाहर गया हुआ था। बट अलास, लेकिन बहुत दुखी होकर, लेकिन it was a bad day in my life. आह भरते हुए वो कहता है यह मेरे लिए बहुत बुरा दिन था मेरे जीवन में, यह मेरे जीवन में बहुत बुरा दिन था। ऑल माय वैल्यूएबल पॉट्स, मेरे सभी कीमती बर्तन ब्रोक दैट डे, उस दिन टूट गए। I wanted to cry then, मैं तब रोना चाहता था, बट कुड नॉट, लेकिन नहीं रो सका। I had to get new, new pots, I had to get new pots, sell them and make up for my loss. मैंने नए बर्तन खरीदे, उन्हें बेचा, sell them and make up for my loss. मैंने मेरे नुकसान की भरपाई की, नुकसान को पूरा करने की कोशिश की। I was very busy then, तब उस समय मैं बहुत व्यस्त था। And had no time to cry, और मेरे पास रोने के लिए समय नहीं था। So I decided to cry later, इसलिए मैंने निर्णय लिया कि मैं बाद में रोऊंगा। मैंने बाद में रोने का निर्णय लिया, फैसला किया। Just now I saw these two crying, अब मैंने देखा, अब जैसे ही मैंने देखा कि ये दो व्यक्ति रो रहे थे, then suddenly I remembered that, तब अचानक से मुझे याद आया that I too had to cry कि मुझे भी रोना है, मुझे भी रोना था। I decided to do it now तब मैंने अब यह करने का निर्णय लिया। क्या करने का? रोने का। That is why I cry इसलिए मैं रो रहा हूँ। आगे। Then the old woman said तब वह बूढ़ी औरत कहती है I got a letter from my son वो बताती है, क्यों रो रही है? मुझे मेरे बेटे की तरफ़ से एक पत्र मिला। I gave it to this warrior मैंने वह पत्थर इस सिपाही को, योद्धा को दिया। He looked at it उसने उसकी तरफ़ देखा एंड बिगेन टू क्राई और रोना शुरू कर दिया। There is some sad news in the letter I am sure मुझे विश्वास हो गया या मैं निश्चित थी, मुझे पक्का विश्वास हो गया कि पत्थर में कुछ ज़रूर गलत खबर है, बुरी खबर है। At last that's why I cry इसलिए मैं रो रही हूँ। At last the warrior opened his mouth अंत में उस योद्धा ने अपना मुँह खोला। मुँह खोलने का मतलब यहाँ पर बोलना शुरू किया, बताया। टू टेल द ट्रूथ सच बताने के लिए I did not study well when I was young जब मैं बच्चा था, जब मैं छोटा था, तब मैं अच्छी तरह नहीं पढ़ा। I did not study well अच्छी तरह नहीं पढ़ा ध्यान से। I could not read the letter मैं इस पत्र को नहीं पढ़ सकता था, या मैं इस पत्र को नहीं पढ़ सकता। I am so ashamed of myself मुझे मैं, मेरे अपने आप पर इतनी शर्मिंदगी हुई, इतनी गलानी हुई अपने ऊपर। That's why I cry इसलिए मैं रो रहा हूँ। तो इसमें क्या है कि अगर वो पहले पढ़ता अपने जीवन में, अपने बचपन में, विद्यालय के समय तो आज वह नहीं रोता, उस पत्र को पढ़ सकता था। और क्योंकि वह नहीं रोता तो औरों को भी नहीं रोना पड़ता कि वह उस पत्र को पढ़ लेता और उसकी, उस बेटे की माँ को बता देता, उस बूढ़ी औरत को कि उस पत्र में क्या लिखा है। न वह रोती और न और लोग वहाँ पर इकट्ठा होते। तो पढ़ना कितना ज़रूरी है, ये इस विषय में कहानी है। तो इस पोएम, इस स्टोरी को भी अच्छी तरह पढ़ें, इस सब में शब्दों का उच्चारण है उसको समझें, वर्ड मीनिंग और जो इसमें इम्पोर्टेंस बताई है पढ़ने की, अध्ययन की, उस पर भी ध्यान दें। आप भी अच्छी तरह पढ़ें और समझें।